तो ये मेरा पहला TLM है, बहुत ही क्यूट सा TLM है। इसको बनाने में मुझे कोई ज़्यादा समय नहीं लगा, झटपट बन के तैयार हो गया और इसमें शादी के कार्ड्स भी ज़्यादा नहीं लगे। आप देख सकते हैं संडे मंडे का TLM है और बहुत ही प्यारा है। इसको हम इसको हम क्लासरूम में लगा सकते हैं, जिसको देख के बच्चे याद करेंगे। इसको मैंने पूरा शादी के कार्ड से ही बनाया है, अलग अलग रंग के शादी कार्ड्स हैं। अलग अलग रंग होने की वजह से ये ज़्यादा ही खूबसूरत लग रहा है और इसको बनाने के बाद कसम से मुझे बहुत ही अच्छा लगा। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। आज मैंने कई सारे TLM बनाए हैं और सारा एक ही दिन में बनाया है, मैंने झटपट बनाया है और शादी के कार्ड से ही बनाया है। तो मैं आपको भी दिखाना चाहती हूँ, आप देखिए, आपको पसंद आए आप भी बनाइए। ये मेरा सेकंड है, सेम सेम चीज़ है और मुझे बहुत ही अच्छा लगा, तो मैंने जनवरी फरवरी का भी बना दिया। संडे मंडे के साथ ये जनवरी फरवरी का भी मैं लगा दूँगी। इसको भी मैंने अलग अलग कलर से ही बनाया है और आप देख सकते हैं कितना ही क्यूट लग रहा है, कितना ही प्यारा लग रहा। और इसको भी मैंने शादी के कार्ड से ही अलग अलग कलर के मैंने कट करके, बहुत ही ईजी है बनाना, एक शेप में सारे काट लेना है और फिर उसको धागे से किनारे किनारे सिल लेना है और फिर संडे मंडे का स्लिप मैंने अलग से लिख के चिपका दिया वाइट कलर में, ताकि वो अलग सा ही मतलब दिखे, तो इसलिए ये और बहुत प्यारा लग रहा और मुझे बहुत ही क्यूट लगा। मुझे दोनों बहुत ही पसंद आया। आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। और अब ये मेरा नेक्स्ट TLM है वॉवेल्स का। मैंने इसको कैटरपिलर में बनाया, मुझे बहुत अच्छा लगा। इसे मैंने ए ई आई ओ यू लिख दिया है और इसको मैं क्लास में पेस्ट कर दूँगी। इससे बच्चे बच्चों के आगे दिखता रहेगा तो उन्हें देख के ही ये कैच कर लेंगे कि हाँ कौन कौन से वॉवेल्स होते हैं और हम उसको याद करा सकते हैं। और इसको भी मैंने शादी के कार्ड से ही बनाया है और ये बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा लग रहा। और इसमें कोई मेहनत नहीं है, बस इसमें सर्कल के शेप में बस कट कर लेने हैं और इसके पैर लगा देने हैं। अब ये मेरा नेक्स्ट TLM है, ये भी बहुत ही क्यूट लगा बनाने के बाद मुझे। ये पर्यायवाची शब्द का है। फ़िलहाल तो मैं शाम दो ही दिखा रही हूँ, मैंने और सारे बनाए हैं। ये फूल फूल पर्यायवाची शब्द का बनाया है। इसको खोलने पे इसे फूल के पर्यायवाची शब्द लिखे हुए हैं। और इस तरह मैंने ये घर का भी मैं दिखा रही हूँ, जिस पे इसको खोलने पे घर के पर्यायवाची शब्द दिख रहे हैं। इसे हम बच्चों के हाथ में दे सकते हैं, एक एक बच्चों के हाथ में दे सकते हैं, वो बच्चा हाथ में लेके इसको याद करेगा देखते हुए। इसको भी मैंने शादी के कार्ड से ही बनाया है और ये भी बहुत अच्छा लगा। ये बच, बच्चों को ये बहुत पसंद आएगा। वो हाथ में लेके इसको देख के याद कर सकते हैं। फिर जब उन्हें याद हो जाएगा तो फिर हम इसे दूसरा दे सकते हैं। आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, मुझे बहुत ही पसंद आया बनाने के बाद।
मेरे पास एक और क्यूट सा TLM है, इसको हम अपने टेबल पे रख सकते हैं और फिर जब बच्चे को सामने बुला के इसको हम पढ़वा सकते हैं। ये मात्रा वाले शब्द हैं, मैंने इसको आगे पीछे दोनों साइड लिख रखा है। और मैंने ये भी शादी के कार्ड से ही बनाया है। जो ये राउंड शेप जो बना हुआ है ये शादी के कार्ड ही है, कार्ड ही है और ये ड्राइंग के कॉपी का पेज है, तो उसमें भी कोई खर्चा नहीं लगा। इसको बहुत तुरंत ही बहुत जल्दी ही बना लिया मैंने। इसको बच्चों के सामने रख के पढ़ा सकते हैं, जैसे माता, पिता, सीता, रीता, खाता, गाता, इस तरह से। अभी बहुत ही अच्छा लग रहा मुझे बनाने के बाद इसको देख के मुझे बहुत अच्छा लग रहा। मेरा ये TLM आइडिया आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अब मेरा ये नेक्स्ट TLM है, ये भी बहुत प्यारा है। ये मैथ का TLM है, इसे इसे मैंने शादी के कार्ड से ही बनाया है, आप देख सकते हैं। और ऊपर मैंने इसको अलग से पेजें चिपका दिया है क्योंकि दोनों साइड थे। तो अब इसमें मैं बच्चों के हाथ में दे दूँगी और इसको ये स्पिन करके वो पढ़ते जाएंगे कि फाइव का स्क्वायर क्या होता है, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होगा, फिर उसको स्पिन करेंगे तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होगा। इस तरह वो स्पिन करके पढ़ते जाएंगे और उनको बहुत मज़ा आएगा ऐसा करने में। इसे भी हम बच्चों के हाथ में दे सकते हैं और उसको हाथ में लेके याद करेंगे। ये बनाना बहुत आसान है और इसका ट्यूटोरियल वीडियो हमारे चैनल पे पड़ा हुआ है। मेरा ये नेक्स्ट TLM है, इसको मैंने पहले जैसा ही बनाया था, जैसे संडे मंडे और जनवरी फरवरी बनाया है उसी की तरह बनाया है। ये भी मैथ का TLM है, इसमें मैंने अलग अलग शेप्स के नाम लिखे हुए हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में, कि जैसे ये ट्रायंगल है तो इसको हिंदी में त्रिभुज और इंग्लिश में ट्रायंगल, तो इस तरह मैंने इसको ट्रायंगल का, फिर circle, square, star, heart shape सबके मैंने इस तरह लिख रखे हैं। और इसको मैंने क्लासरूम में लगा देना जिससे बच्चे देख के उसे पढ़ेंगे भी और याद भी होगा। अच्छा है, मुझे पसंद आया, मैंने बना लिया। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अभी मेरा नेक्स्ट TLM है आरोही क्रम और अवरोही क्रम का। ये बच्चों को पढ़ाने का बिल्कुल आसान तरीका है कि हम सीढ़ी चढ़ते जाएंगे तो अगर ये नंबर से बढ़ते जा रहे हैं तो ये अवरोही क्रम है, जब सीढ़ी उतरेंगे तो नंबर घट रहे हैं तो इसका मतलब ये अवरोही क्रम है। तो मैंने इसको इस तरह से बनाया है कि बढ़ता हुआ क्रम और घटता हुआ क्रम। फिर मैंने नीचे नंबर्स भी लिख रखे हैं, इसको मैंने दीवार पे ही पेस्ट करना है ताकि बच्चों के नज़र के सामने रहे बराबर और उसको देख के वो कैच कर ले कि हाँ अवरोही क्रम और आरोही क्रम क्या होता है। वो इस फिगर के माध्यम से बहुत अच्छे से सीख पाएंगे।
फिर नेक्स्ट मैंने बनाया है वन टू थ्री फोर का। इसमें और डॉट्स बना रखे हैं जिसको बच्चे गिन के गिनेंगे कि हाँ गिन के बता सकते हैं कि कौन सा नंबर है। और इसके फिर स्पेलिंग्स भी याद रखेंगे इंग्लिश में। फिर मेरा ये नेक्स्ट tlm है, इसको मैंने थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए बटरफ्लाई लगा रखा है। ये भी, ये tlm मुझे बहुत पसंद है। आपको ये tlm कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और फिर मेरा नेक्स्ट tlm है, ये भी मैंने शादी के कार्ड से ही बनाया है। अभी मेरा बहुत ही प्यारा tlm है, मुझे बहुत ही बहुत ही बहुत ही सुंदर लगा। इसको मैंने शादी के कार्ड से ही बनाया है। और फिर ये मैंने जो ये पेजेस हैं, ये मैंने ड्राइंग की कॉपी के पेजेस हैं, मैंने उनको लगा रखे हैं। और कोई इन्वेस्टमेंट नहीं, कोई खर्चा नहीं, और सारे tlms मैंने आज ही बनाए हैं। और ये इसको बीच में मैंने वॉवेल्स डाल रखे हैं, पांचों वॉवेल्स ए ई ओ यू, क्योंकि इन वॉवेल्स से ही वर्ड्स बनते हैं। और मैंने लास्ट में यहाँ पे कुछ लेटर्स डाल रखे हैं और फिर मैंने स्टार्टिंग में कुछ लेटर्स रख, रख, लगा रखे हैं। इससे वर्ड्स हम बनेंगे तो इंसान जैसे बच्चा पढ़ेगा कि बी ए टी बैट, फिर अगर मैं इसको फ्लिप करूँगी तो आएगा सी ए टी कैट, फिर अगर मैंने एक इसको ऊपर किया तो पढ़ेगा एफ ए टी फैट। इस तरह ये कई सारे वर्ड्स बनते जाएंगे और इसे बच्चा पढ़ेगा उसको बहुत मज़ा भी आएगा। ये बहुत ही मज़ेदार tlm है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मुझे बहुत पसंद आया। आपको ये tlm कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। और मेरे tlm ideas आपको कैसे लगते हैं बताइएगा। और मैंने ये सारे tlm बिना किसी इन्वेस्टमेंट के, कोई खर्चा नहीं, जीरो खर्चा, सारे शादी के कार्ड से बनाए हैं और सारा मैंने एक ही दिन में बनाया है। अब मैं सारे tlm सारे एक साथ दिखाती हूँ। बना के मुझे बहुत मज़ा आया और बच्चों को भी काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा पढ़ने में। और मैं आपको करके एक एक करके मैं आपको सारे दिखाती हूँ। मैंने इतने सारे tlms बनाए, कोई खर्चा नहीं किया, कोई रुपया नहीं लगाया और सारे मैंने एक ही दिन में बनाए, सारे शादी के कार्ड्स यूज करके बनाए। और बनाना बहुत ईजी है, कोई ज़्यादा झंझट नहीं है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसान है। वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट्स में बताइएगा आपको कौन सा tlm सबसे अच्छा लगा।